तो दोस्तों आज जो टिप में आपको बताने वाला हूं वो है Adobe PDF के फॉंट के बारे में दोस्तों कई बार क्या होता है कि हमारे पास कोई PDF फाइल आती है और उसमें कि हमें कोई font बहुत पसंद आता है और हम चाहते हैं कि उस phone को हम अपने किसी पीचर प्यजट के अंदर यूज करें बट वह और हमारे पास system में नहीं होता है तो हम जर्रली क्या करते हैं कि हम पहले तो उस फोंड का नाम पता लगाते हैं तो तरीका क्या होता है दोस्तों हम के जो file होती है था हमसे file menu में जाते हैं और उसकी properties च्छक करते हैं और properties चेक करने के बाद देखते हैं कि उसे font कौन-कौन से installed हैं तो हम देखते हैं कि एक, दो, तीन, चार font installed है और ये हमें इसमें से कुई सार एक font हम चाहते हैं कि अपने project में यह तो यह फिर यह फिर करते हैं कि जो आपको जो फोर्मेट आता है यहां पे दिखाता है और हम इसको नाम जो भी नियागरा सॉलिड है और अपने प्रोसर में जाते हैं और प्रोसर में जाने के पार यहां सर्च करते है नियागरा और नाई ए जी आर ए सॉलिट फोन्ट तो हम सब्सक्राइब करें जो अब हम उस फोन्ट को आप पो आप है अधोप फाइल आई हूई है यहिए उसमें सारे प्रोलम यह यह कि इसमें सारे अधर और नंबर्स भी होने चाहिए तो उस फॉन्ट को हम पीडियाफ फाइल से ही एक्टट करने कि जो पीडियाफ फाइल यहाँ आप यहां ते यहां देखा परपर्टिस के अंदर कि इसने जो फॉन्ट है उसको एंबड किया हुआ या और कि पूब फॉन्ट है इस फाइल में आप अप ही सोना को एक्स्ट भी कर सकते हो अब आज ंज की डिप में आपको यह बताने वाला हूं कि आप इस फॉन्ट को कैसे एक्स्रेक्ट कर सकते हो तो दोस्तों यदि आपको वीडियो से ज्यादा पसंद है कि आप इसको टेक्च्च्च्वर मोड में देखें तो मैंने इसका एक पोश्ट्री बनाया हुआ है अपनी वेबसाइट पे इसका लिंक की जो डिस्क्रिप्शन लिंक है मैं आपको अपनी यह जो टॉपिक है इसको वीडियो में भी बताने वाला हूं तो दोस्तों इससे पहले कि मैं यह टिप को स्टार्ट करूं यदि आपने मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एज यूजिवल जैसे कि महरबार कहता हूं सब्सक्राइब कर लिजिए कि इसको जो मैं टिप्स आने वाली हैं जो मैं आपको टिप देता हूं उनका भायदा आप लोग उठा सके तो सब्सक्राइब कर लिजिए साथ पर नोटिफिकेसन बटन है वह भी प्रेस कर लिजिएगा तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या है हमें सब्सक्राइब करना है फॉंट फोर्जेस सौफटवेयर ठीक दोस्तों बहुत सिंपल सौट्वेयर 20-25 का सफट्वेयर है और बहुत एजी सौफ्ट्वेयर है इसके मैं डाउनलोड लिंक दिया हुआ है और यहां पर यहां पर नहीं कर पा रहे हैं तो आपके यह खुल जाएगी और इसके दोस्ता आप देखिंगे Windows का वर्जिन भी है Mac वर्जिन भी है लाइस वर्जिन भी है तो वह सारे वर्जिन अवेलेबल है तो डिपेंड करता है कि आप कौन सा यहां पर डवाइल कर लिए तो यहां पर यहां पर ईकि डाउनलोड जो भी नया वर्जिन आया हुआ है उस पर क्लिक लिजिए और इसके बाद इस पाइल जो है आपके system में save हो जाएगी अब ये file जो है मेरी system में save होई पड़ी है downloads में मेरे programs के दर save होई पड़ी है ये file आपको इस तरीके से मिल जाएगी font4j जो भी आपने font.download करिए इसके बाद दोस्तों क्या करना है आपने इसको install कर लेना है आपने system पे ठीके दूस्तों तो आप जैसे कि यह मैं स्टाट कर रहा हूं तो मैं पास्यां warning आ रही है तो आपने इसको yes प्लिक कर लेना है यह पिक लिक करने के बाद आप इसको व 국INK कर लिएका ने कि इसको सर्च कर सकते हैं था करते हैं इसको करते हैं इंस्टल तो वह जल्दी सफ्ट्वेर अपके सिस्टम में इंस्टोリ हो जाएगा गारा है इसके बाद यहां पर लिखा होता है launch phone 4G, तो free software है, कोई आपसे पैसे निलेगा, कोई आपसे रेश्टरेशन नहीं मागएगा, कोई कुछ नहीं, बस सीधे आप इसको run कर सकते हैं, तो हमेहाद करते है launch phone 4G, और finish, ठीक है दोस्तों, अब जैसे हम launch करते हैं, launch करने के बाद, इसका जो interface है कुछ इस तरीके से खुलता है, जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं, अब हमें जाना कहा है, जाना है desktop पे, फाइल फाइल है, वो desktop पे save है, बर desktop पे थोड़ास जाने है, वो ज्यादा complicated हो जाता है, तो मिया करता है, फाइल के पहले मैं move करता हूँ, तो मैं desktop पर गया, तो में जो font वारी file थी, मैं इसे copy करता हूँ, और इसको save करता हूँ, कहाँ पे, D में कर देता हूँ, अपने drive D जो भी है, drive D में, मैंने इसको बाहरी save कर लिया है, for fonts, दाम से font.pdf से, और अब हम font 4 जो खोलते हैं, और D पे जाते हैं, तो अब आप देख पा रहे ह यहाँ पर चीज सोन निकर रहे ही, कि हमारे PDF फाइल जो थी, हमने डाली है, fonts वारी, तो कुछ नहीं दोस्तों, आप निका करना है, filter पर क्लिक करना है, और इस पर दिंशे लिखा हुआ है, extract from PDF, आपने इस पर क्लिक करना है, और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आपके पास जो PDF फाइल है, उसमें कितने सारे fonts जो इसने embed किये हैं, वो आ गए है, अब क्या करना, आपको जो यह था, मुझे नियागरा solid चाहिए था, तो हमें इस पर क्लिक करेंगे, और ओके क्लिक करेंगे, अब जैसे आपके क्लिक करते हैं, यह देखिए कि इसके सारे fonts हैं, ए यहां पर आपको किस format में चाहिए, तो हमें चाहिए, यह TTF format में चाहिए, तो आप इसको अटा सकते हैं, कोई जो यह था नहीं है, या नाम आप जो भी दिसकते हैं, क्योंकि इस डॉल तो वो इससे नाम से करेगा, जिस नाम से वो font है, ठीक है, अब इसके अब आपको आग करना चाहते हैं, तो यह देखिए, दोस्तों, कि जैसे यह मनने वहाँ पर जनरेट किया है, तो आप यहां देख़ा है, यहां पर इसको खोल रहा हूं, तो यहां देखिए, इसमें ABCD करेक्टर है, और परकेस, और नमबर्स, जो कि मैंने अपने यहां पीडिया फाइल में इतने करेक्टर थे, तो उसने उन सभी करेक्टर को यहां पर एक्स्टर्ड कर दिया है, बीना किसी वार्निंग के या बीना किसी उसके, तो दोस्तों, अब चाहूं तो मैं इस फॉन्ट को इंस्टॉल करूँ, इंस्टॉल करूँगा, चुकि मैं इस सिस्ट्रम पर पहले से अंदर, तो दोस्तों यह टिप आप कैसे लगी दोस्तों, मैं आपको अपने अगली वीडियो में एक टिप और बताऊं को कई बार क्या होता है, कि हम पीडिया फाइल खोलते हैं और हमारे पास वह फॉन्ट मिस होता है, और हम आप जो देख पाते हैं, प्रोपर्टिस में क सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसी सी टिप्स में चैनल पर डालता ही रहता हूं, आप लोग यह दिमें चंग रहे विजिटर हैं, तो जानते हैं यह नए आया हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे आप लोग इसको बहुत थी यहां पको टिप्स का फाइदा उठाएंगे, तो दोस्तों यह टिप आप कैसे लेगी मुझे दो बताएगा, मिलते हैं आप से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई नमस्कार